नमस्कार, आप देख रहे हैं इकोनॉमी का हिसाब किताब और मैं हूं Aunindyo Chakravarty. आपने कभी सोचा है कि ये जो Godi Media के चैनल हैं, अखबार हैं, ये हर वक्त ये अंट-शंट चीजें क्यों दिखाते हैं? क्यों आपका रोटी, कपड़ा, मकान, आपकी नौकरी, आपकी हक की बातें, उन पे खबरें ना उठाकर, उन पर सवाल ना उठाकर आपका ध्यान हर वक्त किसी गैर जरूरी चीज पर ले जाना चाहते हैं? क्यों करते हैं ये सब? इसका जवाब आपको Godi Media की इकोनॉमिक्स में मिल जाएगा, उन चैनलों की इकोनॉमिक्स में मिल जाएगा। और हाँ, इसमें आप भी शामिल हैं, आप दर्शक भी इसमें शामिल हैं। आज इसी Godi Media की इकोनॉमिक्स का हिसाब लगाऊंगा इस एपिसोड में। चलिए, सबसे पहले हम एक चीज़ को तराजू पर तोल के देखते हैं और वो ये है कि आपको एक डेली अखबार खरीदने में कितना पैसा लगता है आपका और न्यूज़ चैनल देखने में आपका कितना पैसा लगता है। जैसे कि अगर आप नवभारत टाइम्स का एक कॉपी उठा ले डेली, आप अगर उस पर सब्सक्राइब करते हैं तो आपको दिन का 3 रुपये देना पड़ता है। और अगर आप NDTV India को सब्सक्राइब करें टाटा स्काई पे, जिस चैनल पे एक टाइम पे मैं काम करता था, तो आपको एक रुपये अट्ठारह पैसे देने पड़ेंगे। तो आपको लगेगा कि न्यूज़ चैनल देखने के लिए जितना पैसा मैं खर्च रहा हूँ, एक न्यूज़पेपर पढ़ने के लिए उससे लगभग 2.5 गुना से ज़्यादा भी मैं दे रहा हूँ। लेकिन खैर, आप वो नहीं दे रहे हैं, आप असल में कितना दे रहे हैं वो आपको बताता हूँ, क्योंकि एक रुपये अट्ठारह पैसे जो मैं NDTV India का आपको बता रहा था वो पूरे महीने का है। आप पूरे महीने के लिए अगर NDTV India देखेंगे तो एक रुपये अट्ठारह पैसे देंगे, और अगर आप पूरे महीने के लिए नवभारत टाइम्स लेंगे तो आपको 90 रुपये देना पड़ेगा। यानी कि नवभारत टाइम्स के लिए आप 76 गुना पैसा खर्च करते हैं, 76 गुना। फिर भी, फिर भी आप जो 3 रुपये देते हैं वो भी कम है, क्योंकि एक न्यूज़पेपर छापने में लगभग 15 रुपए लगते हैं। एक कॉपी न्यूज़पेपर छापने में लगभग 15 रुपए लगते हैं। इसका मतलब हर पेपर पर, हर अखबार के कॉपी पर आपको 12 रुपए, कम से कम 12 रुपए का डिस्काउंट मिल रहा है, यानी कि 80% डिस्काउंट आपको मिल रहा है अखबार में। तो आप सोच लीजिए कि न्यूज़ चैनल देखने के लिए आपको कितना डिस्काउंट मिल रहा होगा। इसको कैलकुलेट करने के लिए थोड़ा हम ले लेते हैं कि न्यूज़ चैनल का खर्चा कितना आता है। आप देखिए कि घर घर तक किसी भी न्यूज़ चैनल को पहुंचाने के लिए अगर आपको ऐसा करना है न्यूज़ चैनल चलाने वाले को कि हर घर तक मेरा चैनल पहुंच जाए, तो कम से कम 30 से 40, कहीं कहीं पे 50 करोड़ रुपए खर्च करने पड़ते हैं, चाहे वो डीटीएच हो, चाहे वो दूरदर्शन का फ्री डिश हो, चाहे वो केबल वाले का पैसा हो। लगभग 30 से 50 करोड़ के रेंज में खर्चा आता है हर एक चैनल का अच्छी तरह हर एक टीवी सेट पर पहुंचने के लिए। तो आप सोच लीजिए, इतना तो सीधा निकल गया पहले ही, कुछ करने से पहले। अब आया रिपोर्टर का वेतन, जितने भी कर्मचारी हैं उनका वेतन, साथ में ब्रॉडकास्ट का खर्चा, कैमरा का खर्चा, कंप्यूटर चलाने का खर्चा, स्टूडियो का खर्चा, ऑफिस चलाने का खर्चा, ये सब आप अगर मिलाएंगे तो एक न्यूज़ चैनल को सब कुछ जोड़कर कम से कम 80 करोड़ रुपए, 80 से 100 करोड़ रुपए खर्च करना पड़ता है कम से कम। मैं बहुत कम बता रहा हूँ, ज़्यादातर न्यूज़ चैनल का खर्चा इससे ज़्यादा होता है, मैं छोटे चैनलों की बात कर रहा हूँ। और उसमें अब आप जोड़ लीजिए कि न्यूज़ गैदरिंग जिसको कहते हैं, कि जर्नलिस्ट रिपोर्टर जाकर जो खर्च न्यूज़ लेकर आता है आप तक पहुंचाने के लिए, उस पर कितना खर्चा होता है। अब आप कहेंगे इसमें क्या खर्चा है? खर्चा है क्योंकि आने जाने का खर्चा है। अगर शहर के अंदर ही कवरेज है तो भी टैक्सी का कम से कम खर्चा है, पेट्रोल का खर्चा है, अगर न्यूज़ चैनल की अपनी गाड़ी हो तो ड्राइवर का खर्चा है। तो ये सब मिलाकर इसको न्यूज़ गैदरिंग का कॉस्ट कहा जाता है। साथ में उसके बाद आप देख लीजिए, अगर आ, शहर के बाहर जाके किसी गांव में या दूसरे शहर में, दूसरे छोटे शहर में जाकर न्यूज़ लाना हो तो आने जाने का खर्चा तो हुआ ही, साथ में अगर रात को रुकना है तो होटल का खर्चा, खाने पीने का खर्चा, कभी-कभी कैमरा पर्सन और जर्नलिस्ट को जो डीए दिया जाता है और रुकने के पैसे दिए जाते हैं उसका खर्चा। तो न्यूज़ गैदरिंग में एक खर्चा आता है। फिर भी फिर भी मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं, ये जो सारा खर्चा है, ये सारा खर्चा सारे न्यूज़ चैनल काटने की कोशिश कर रहे हैं, कम करने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि उनके पास पैसे नहीं है। और ये टोटल खर्चा भी जो होता है वो लगभग दो से तीन प्रतिशत होता है किसी भी न्यूज़ चैनल का। यानी कि आप सोच लीजिए, न्यूज़ चैनल का असली काम है आप तक खबर लाना, खबर कहीं से लेकर आना, और उस पर खर्चा दो से तीन प्रतिशत, ज़्यादा से ज़्यादा पाँच प्रतिशत होता होगा। अगर किसी भी न्यूज़ चैनल को अच्छी तरह से सारे देश के ज़रूरी और महत्वपूर्ण खबरों को आप तक लाना है, कवरेज करना है, तो बहुत सारे रिपोर्टर की ज़रूरत होगी। इसका मतलब वेतन का खर्चा भी बढ़ेगा और साथ में जिसको हम प्रोडक्शन कॉस्ट कहते हैं, यानी कि न्यूज़ गैदरिंग का कॉस्ट है, वो भी बढ़ेगा। यानी कि अगर अच्छी तरह से न्यूज़ कवरेज करना हो तो आज जिस लेवल पर कोई भी न्यूज़ चैनल चल रहा है उससे कम से कम 10 से 15 करोड़ ज़्यादा उनको खर्च करना पड़ेगा, और वो पैसे उनके पास नहीं है, क्योंकि ज़्यादातर न्यूज़ चैनल, ज़्यादातर टॉप दो तीन चार न्यूज़ चैनल छोड़कर ज़्यादातर न्यूज़ चैनल या तो लॉस पे चलते हैं या बहुत कम पैसे बनाते हैं, जिससे वो आगे अपना एक्सपेंशन कर पाए। मैंने आपको एक उदाहरण दिया था NDTV India का, एक रुपये अट्ठारह पैसे आप देते हैं देखने के लिए, Aaj Tak देखने के लिए और भी कम देते हैं आप।
सब्सक्रिप्शन से जो रेवेन्यू आता है, बड़े चैनलों को छोड़ दीजिए, एक दो बड़े चैनलों को अगर आप छोड़ देंगे तो ज़्यादातर न्यूज़ चैनलों को दर्शक जो पैसा देते हैं उससे उनका खर्चे का सिर्फ एक से दो प्रतिशत, तीन प्रतिशत उससे ज़्यादा कवर नहीं होता। यानी कि 95 टू 97 परसेंट कम से कम एक न्यूज़ चैनल का जो खर्चा होता है वो एडवर्टाइजिंग से आता है, यानी कि विज्ञापनों से आता है। इसीलिए न्यूज़ चैनल डरे रहते हैं। दो चीज़ों से डरे रहते हैं, एक है सरकार से और दूसरा है रेटिंग से। पहले सरकार की बात कर लेते हैं हम। सरकार से क्यों डरते हैं? क्योंकि सरकार अगर चाहे तो न्यूज़ चैनल का हालत बहुत ख़राब कर सकता है। कोई भी न्यूज़ चैनल अगर सरकार से पंगा ले तो क्या हो सकता है? सबसे पहले सरकार केबल वालों को डरा धमका कर कह सकता है कि इस चैनल को मत दिखाओ, और अगर आपका चैनल नहीं दिखा तो क्या होगा, आपको आपको विज्ञापन नहीं मिलेंगे, क्योंकि विज्ञापन वाले क्या चाहते हैं कि आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचे। साथ में सरकार क्या कर सकती है, सरकार ऊपर से आपके ऊपर केस ठोक सकती है, फिर आपका केस का खर्चा हो सकता है। सरकार ये भी कर सकती है कि जो न्यूज़ चैनल के मालिक है उन पर इनकम टैक्स का रेड, नकली रेड लगा सकती है, उन पर केस दर्ज कर सकती है, उनको डरा धमका सकती है। तो इन सब कारणों से सरकारी आ, सरकार से सभी चैनल डरते हैं क्योंकि उनके पास पैसे नहीं है। और एक और चीज़ भी होता है, कभी-कभी जो विज्ञापन देते हैं वो भी डर जाते हैं कि अगर आप सरकार के खिलाफ बोल रहे हैं और उस चैनल पर अपने उन्होंने विज्ञापन दे दिया तो उनको भी मुश्किलें आ सकती हैं, इसलिए वो भी डरते हैं। ये हुआ सरकार का डर, जिसके कारण न्यूज़ चैनल गोदी पर बैठे रहते हैं सरकार के। अब आते हैं हम कि न्यूज़ चैनल कॉर्पोरेट के गोदी पर क्यों बैठते हैं, क्यों Godi Media बने हुए हैं सरकार और कॉर्पोरेट का, और वो है विज्ञापन। अब आप देखिए कि अगर आपके पास रेटिंग नहीं होंगे, अगर आप नहीं पहुंचेंगे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक, तो आपको विज्ञापन नहीं मिलेंगे। और मैंने आपको कहा कि अगर आपको विज्ञापन नहीं मिलेगा तो न्यूज़ गैदरिंग तो छोड़िए, आप डिस्ट्रीब्यूशन नहीं कर पाएंगे, आप केबल तक पहुंच नहीं पाएंगे, आप जर्नलिस्ट का या कर्मचारियों का वेतन नहीं दे पाएंगे। तो हर वक्त लड़ाई इसी की है कि रेटिंग कैसे आए, कितने लोग हमें देखेंगे ताकि हमें ज़्यादा विज्ञापन मिले। ये ज़्यादा पैसे नहीं, ये नहीं कि बहुत प्रॉफिट, सिर्फ बचे रहने के लिए, सिर्फ बचे रहने के लिए रेटिंग की ज़रूरत है न्यूज़ चैनल को। और अब आता है आपकी बारी, रेटिंग में क्यों ये सब अनशंट चीज़ें दिखाई जाती है। ये एक तरीके से आपकी गलती नहीं है, इसमें एक कारण ये भी है कि आप पूरे दिन काम करके जब थक हार कर आते हैं, दिन में खाना वाना खा के आप रिलैक्स करना चाहते हैं, आठ, साढ़े आठ, नौ बजे आप टीवी ऑन करते हैं तो न्यूज़ चैनल आप देखते हैं, आप चाहते हैं कुछ रोमांचक हो, कुछ उत्तेजक हो, कोई एंटरटेनमेंट हो, क्योंकि मनोरंजन पूरे दुनिया में न्यूज़ के तुलना में ज़्यादा देखी जाती है। मैं आपको एक दो उदाहरण दे देता हूँ। पिछले हफ्ते के रेटिंग्स का से उदाहरण दे रहा हूं मैं। जैसे आप अगर ले लें कि Number one entertainment, Hindi entertainment channel पिछले हफ्ते क्या था, वो था स्टार उत्सव। और इसमें हम देखते हैं कि इंप्रेशन कितने थे। ये एक रेटिंग का पहलू है, इंप्रेशन। स्टार उत्सव के जितने इंप्रेशन थे उसकी तुलना हम Aaj Tak से करें तो स्टार उत्सव के इंप्रेशन लगभग चार दशमलव चार गुना ज़्यादा था, साढ़े चार गुना ज़्यादा था Aaj Tak से। तो आप समझ रहे हैं ना कि मनोरंजन लोग ज़्यादा देखते हैं, ज़्यादा देर तक देखते हैं और न्यूज़ लोग कम देखते हैं। नंबर वन से नंबर वन की मैं कंपैरिजन कर रहा हूं, अंग्रेजी कर लेता हूं। इंग्लिश मूवीज जो कि इंग्लिश एंटरटेनमेंट से ज़्यादा देखा जाता है, number one English movie channel था पिछले हफ्ते स्टार मूवीज, और उसकी तुलना मैं करता हूं नंबर वन इंग्लिश चैनल के साथ जो कि Republic TV है, इंग्लिश न्यूज़ चैनल जो कि Republic TV, हाँ मतलब उसको न्यूज़ कहा जा रहा है लेकिन न्यूज़ है या नहीं वो आप तय कीजिए। Republic TV का जो रेट इंप्रेशन था वो English movie channel Star Movies की तुलना में पांच गुना कम था, यानी कि स्टार मूवीज का पांच गुना ज्यादा था। कंपैरिजन देखिए। अब कोई भी जो न्यूज़ चैनल चला रहा है और विज्ञापन चाहता है वो क्या सोचेगा? वो सोचेगा मैं अपने न्यूज़ में थोड़ा मनोरंजन डाल देता हूँ, थोड़ा उत्तेजक कर देता हूँ, थोड़ा रोचक कर देता हूँ इसको, तो फिर मेरे पास विज्ञापन आएंगे, ज़्यादा देर तक ज़्यादा लोग देखेंगे। क्योंकि नौ बजे सीरियल में जाने से पहले वो अगर न्यूज़ पे अटक गए और वहाँ पे उत्तेजक चीज़ें आ रहे हो कि क्या सुशांत सिंह राजपूत को किसी ने मारा है, या हिंदू मुस्लिम, क्या पाकिस्तान पे कल हम बम फेंक सकते हैं, क्या चाइना को हमने सबक सिखा दिया, चिल्ला सक, स्टूडियो में बैठकर एंकर चिल्ला रहे हैं, गेस्ट चिल्ला रहे हैं, एक दूसरे को गाली दे रहे हैं, वो देखने में बहुत लोगों को मज़ा भी आता है, काफ़ी उत्तेजक होता है, रोचक होता है। और इसमें आपकी गलती नहीं है, आप थक गए हैं, आपको मनोरंजन देखना है। तो कोई भी जो चैनल का मैनेजर है या मालिक है या एडिटर है, उसको हर वक्त लगता है कि थोड़ा रोमांचक बना दूं, फिर लोग ये देखेंगे। और होता भी है, जब वो बॉलीवुड डालते, क्राइम डालते, भूत प्रेत डालते हैं, साथ में ज्योतिष विद्या डाल देते हैं, तो क्या होता है, लोग देखते हैं, उनकी रेटिंग बढ़ जाती है, उनको विज्ञापन ज़्यादा मिलता है, उनकी आय बढ़ जाती है और वो ज़्यादा खर्च कर पाते हैं, ज़्यादा वेतन दे पाते हैं अपने रिपोर्टर्स को, अपने कर्मचारियों को। तो ये लालच उनके दिमाग में हर वक्त रहता है। हाँ, आप कह सकते हैं कि देखिए, अगर आप ज़रूरतमंद और महत्वपूर्ण चीज़ों को रोचक तरीके से हमें दिखाते तो हम देख लेते हैं। हाँ, इसमें भी चैनलों की फेलिंग है, ये चैनल कर नहीं पाए कि ज़रूरतमंद रोचक चीज़ों को एक, एक मज़ेदार रोचक तरीके से आप तक पहुंचा पाए ताकि आप उसे देखें।
खैर, इसके लिए भी खर्चा होता है, क्योंकि रिपोर्टर जो रिपोर्ट लाता है ना, उसको भी पैकेज करना पड़ता है। उसमें स्क्रिप्ट राइटर होते हैं, उसमें एडिटर होते हैं, विजुअल एडिटर होते हैं। आप सब अपना वीडियो बनाते हैं, आप सब जानते हैं एडिटिंग आजकल क्या होता है। अच्छी तरह से पैकेज करने के लिए, अच्छी तरह से लिखने के लिए, अच्छी तरह से ग्राफिक डालने के लिए, इन सब में खर्चा है। अब इसका जवाब क्या है, कैसे इसमें हो सकता है कि चैनल खर्चा भी कर पाए और आप तक ज़रूरतमंद और महत्वपूर्ण चीज़ें भी ला सके और सरकार से सवाल भी उठा सके, सरकार से ना डरे, क्योंकि अगर सरकार केस ठोक दे तो कानून का जो लीगल फीस है वो चैनलों को भरना पड़ेगा और उसका भी पैसा चैनलों के पास होना पड़ेगा। तो जब तक उनके पास रेवेन्यू आय का दम है तब तक वो सरकार से सवाल पूछ सकते हैं, उससे पहले वो नहीं पूछ सकते। इसका एक ही उपाय है, एक ही उपाय है कि आप दर्शक चैनलों को पैसे दीजिए, आप लोग सब्सक्रिप्शन फी दीजिए। आप पचहत्तर रुपए देते हैं एक अखबार पढ़ने के लिए, आप उसके जगह डेढ़ सौ रुपये दे, दे दीजिए, क्योंकि आप एक लंच पे सौ, दो सौ, पाँच सौ रुपये खर्च कर देते हैं, उसका आधा किसी अखबार को दे दीजिए, किसी चैनल को दे दीजिए। आप अगर एक चैनल को एक रुपये अट्ठारह पैसे के जगह पचहत्तर रुपये भी दे देना, पचहत्तर रुपये भी आप दे दे, तो चैनल का पूरा काम बन जाएगा। उनको ना विज्ञापन पर डिपेंड करना पड़ेगा पूरा, ना ही सरकार से डरना पड़ेगा, और Godi Media और रहेगा नहीं। तो ये आपके ऊपर है दर्शकों, आपको ये तय करना है कि आप क्या चाहते हैं। क्या आप Godi Media चाहते हैं या आप असली पत्रकारिता चाहते हैं, ये आप तय कीजिए।